राधे राधे जी। 20 अप्रैल नवरात्रों का आठवां दिन है, यानी कि महाअष्टमी है। इस दिन महागौरी की पूजा की जाती है। इसी दिन kanyapujan भी किया जाता है। इस वीडियो में शुभ मुहूर्त क्या है, साथ ही kanyapujan कैसे करें, पूजन में किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, भेंट में कौन सी चीज़ नहीं देनी चाहिए और kanyapujan के बाद घर में कौन से कार्य नहीं करने चाहिए, ऐसी सारी जानकारी आपसे शेयर करूंगी। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सभी जयकारे लगाएं, जय माता दी। kanyapujan के लिए शुभ मुहूर्त। दोस्तों, कन्याओं को माता स्वरूप मानकर सजाना, संवारना, भोजन कराना, उपहार देना बहुत ही शुभ माना गया है। जिस तरह कलश स्थापना पूजा के लिए शुभ मुहूर्त देखा जाता है, उसी तरह kanyapujan भी शुभ मुहूर्त में करना बेहद चमत्कारी फलदायक साबित होता है। 20 अप्रैल के पूरे दिन अष्टमी तिथि रहेगी। 20 अप्रैल को शुभ मुहूर्त है सुबह के पौने बारह बजे से लेकर दोपहर के पौने एक बजे तक। दोस्तों, लोक प्रचलित मान्यता है कि नौ कन्याओं के उम्र के हिसाब से माता के आशीर्वाद प्राप्त होते हैं। जैसे कि दो साल की कन्या के पूजन से दुख और दरिद्रता का नाश होता है। तीन साल की कन्या को पूजने से धन में वृद्धि होती है। चार साल की कन्या को पूजने से परिवार का कल्याण होता है। पाँच साल की कन्या पूजने से रोग से मुक्ति। छः साल की कन्या पूजने से विद्या मिलती है। सात साल की कन्या पूजने से ऐश्वर्य प्राप्ति। आठ साल की कन्या को पूजने से किसी भी वाद विवाद में विजय प्राप्त होती है। नौ साल की कन्या को पूजने से शत्रुओं का नाश होता है तथा दस साल की कन्या को पूजने से सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। दोस्तों, आपको बता दें, पुराणों के अनुसार इंद्रदेव ने एक बार ब्रह्मदेव से माँ दुर्गा को प्रसन्न करने की विधि पूछी थी, तो ब्रह्मदेव ने सर्वोत्तम विधि के रूप में kanyapujan की विधि बताया था। नवरात्रि के सारे व्रत, नियम, जप, पूजा पाठ से माता उतनी प्रसन्न नहीं होती जितना kanyapujan से होती है। देवी भागवत में भी लिखा है कि इन नवरात्रों में माता धरती पर बालिका के रूप में विचरती हैं, खेलती हैं, झूमती हैं, नाचती हैं, गाती हैं, भक्तों को दर्शन भी देती हैं। kanyapujan में नौ कन्याओं को आमंत्रण दिया जाता है, साथ ही दो छोटे बालकों को भी आमंत्रण अवश्य दें। जिस तरह हम नौ कन्याओं को माता के नौ रूप यानी नव दुर्गा स्वरूप मानते हैं, उसी तरह इन दो बालकों में से एक को हनुमान जी और एक को बटुक भैरव जी मानकर उनकी भी नौ कन्याओं के साथ ही पूजन किया जाएगा और भोजन कराया जाएगा।
कन्याओं और बालकों को घर आमंत्रण देने से पहले ही घर की अच्छी तरह से साफ सफाई कर लें, क्योंकि बिखरे गंदे घर के हालत में माता घर में प्रवेश नहीं करती। जब कन्याएं घर में प्रवेश करें तो घर के सभी सदस्य उनके स्वागत में माता के जयकारे लगाएं। जय माता दी, जोर से बोलो जय माता दी, प्यार से बोलो जय माता दी, शेरा वाली जय माता दी, मेरे घर आई है जय माता दी। फिर कन्याओं को आसन दें, बैठाएं, फिर उनके चरण धोएं। उनके चरणों पर अक्षत, पुष्प और कुमकुम अर्पण करें। चुनरी ओढ़ें, माथे पर रौली और चावल का तिलक लगाएं और कलाई में कलावा बांधें। जब आप अपने हाथों से कन्याओं को इस तरह सजाती हैं, संवारती हैं, तो माता आपसे बहुत खुश होती हैं। अब कन्याओं को खेलने दें, खुशी से नाचने गाने दें। जब कन्याएं इस तरह खुशी-खुशी आपके घर खेलती हैं तो समझ ले माता आपसे बेहद प्रसन्न है। ये एक तरफ से संकेत ही है। फिर सभी बच्चों को बिठाएं और भोजन परोसें। भोजन में पूड़ी हलवा और काले चने अवश्य बनाएं। पूड़ी केवल शुद्ध देसी घी में ही तलें। हलवे में केसर मिलाना अनिवार्य है और काले चने में हींग होना चाहिए। सभी बच्चों को प्यार और श्रद्धा से खिलाएं, किसी को भी टोके ना। कई लोग इन घर आई नौ कन्याओं में से किसी एक को ही दिल से चुनकर अपना हवन संपन्न कराते हैं, व्रत का पालन करते हैं। इसके बाद कन्याओं के पैरों में महावर और हाथों में मेहंदी लगाने से ही kanyapujan संपन्न होता है। अब आप अपने सामर्थ्य अनुसार भेंट करें। भेंट में बच्चों की आवश्यकता मद्देनजर रखते हुए उपहार में फल दे सकते हैं, मिठाई दे सकते हैं, किताबें, खिलौने, नवीन वस्त्र दे सकते हैं, दक्षिणा के तौर पे पैसे भी दे सकते हैं। भोजन के प्लेट और ग्लास देने से बचें, क्योंकि आपको नहीं पता आगे जाकर उस प्लेट और ग्लास का कैसा इस्तेमाल होगा। पूजा अनंतर भेंट में दी गई प्लेट या ग्लास को स्वीकार करने वालों को भी कुछ नियमों का पालन करना चाहिए, क्योंकि वह प्लेट भगवान के नाम पर दिए जाते हैं। तो ऐसे बर्तनों में तामसिक चीज़ें नहीं रखना चाहिए, वरना दोष दोनों को बराबर लग सकता है। यदि इतना ध्यान नहीं रख सकते तो प्लेट ग्लास देना ही नहीं चाहिए। दोस्तों, देवी भागवत में बताया गया है कि नवरात्रों में माँ दुर्गा धरती पर बालिका के रूप में विचरती हैं और अपने भक्तों को दर्शन भी देती हैं। इंद्रदेव ने जब ब्रह्मदेव से माँ दुर्गा को प्रसन्न करने का सबसे सटीक विधि पूछी तो उन्होंने सर्वोत्तम विधि के रूप में kanyapujan की विधि बताया।
kanyapujan से ही नवदुर्गा का पूजन संपूर्ण होता है। kanyapujan में भोजन के साथ ही साथ कन्याओं को उपहार देकर प्रसन्न किया जाता है। अपने शक्ति अनुसार कन्याओं को कुछ ऐसी चीज़ दें जिससे वे खुश हो जाएं, साथ ही उनके काम भी आए। नवरात्रों के पांचवें दिन से माँ सरस्वती की पूजा भी की जाती है, इसलिए कन्याओं को विद्या और शिक्षा से जुड़ी वस्तुओं का दान देना श्रेयस्कर माना जाता है, जैसे कि कथा कहानियों के पुस्तक, रंग पुस्तक, कलम, रंग पेंसिल या स्केच पेन आदि। इस उपहार के साथ ही आप ये छोटी सी चीज़ उनके उपहार में दे दें तो आपके बंद किस्मत का ताला खुल सकता है। यदि लाख कोशिशों के बाद भी आपको अपने मेहनत का फल नहीं मिल रहा है, यदि आपको लग रहा है कि आपकी किस्मत ही आपका साथ नहीं दे रही, तो करें ये बेहद सरल परंतु रामबाण उपाय। माता को लाल या पीले रंग के फूल चढ़ाएं, नैवेद्य में नारियल या खीर अर्पण करें। अब माता के चरणों में एक बंद ताला रख दीजिए। ताला खरीदते समय दुकानदार आपको ताला खोलकर दिखाने की कोशिश करेगा, लेकिन आप मना कर दें। आप ऐसा ताला खरीदें जिसे आपके सामने नहीं खोला गया हो। बस दुकानदार का आश्वासन काफ़ी है कि वह ताला काम करता है। फिर उसे माँ के चरणों में रखें और प्रार्थना करें कि हे माँ, यह ताला स्वीकार करें। मेरे बंद किस्मत के स्वरूप इस ताले को आप ही खोलें, मेरा भंडार भर दो। kanyapujan के बाद जब आप विदाई से पहले कन्याओं को उपहार देंगे तो उस उपहार के साथ ही इस ताले को किसी एक कन्या को दे दें। जब वह कन्या उस ताले को खोलेगी, आपकी किस्मत का ताला खुल जाएगा। इससे समझिए कि माँ ने आपकी सुनी, आपकी पूजा को स्वीकार किया है। दोस्तों, यह उपाय कहने सुनने में भले ही सरल लगे, लेकिन जिस किसी ने भी पूरी श्रद्धा से यह उपाय किया है, वो दावे के साथ कहता है कि यह शत प्रतिशत काम करता है। इसलिए आप भी यह उपाय करके देखिए और साथ ही अपने बंधु मित्रों के साथ भी यह उपाय शेयर कीजिए। विदाई के वक्त बटुक भैरव बाबा जी की जयकारे लगाते हुए विदा करें। विदाई के बाद आपको उसी जगह अपना व्रत खोलना होगा जहां कन्याओं ने भोजन ग्रहण किया हो। हो सकता है kanyapujan के बाद घर थोड़ा सा बिखर जाए, पर झाड़ू नहीं लगाना चाहिए, चाहे तो कपड़े से साफ कर लें। kanyapujan के तुरंत बाद नहाए ना, वरना कहा जाता है कि सारे व्रत का पूजन का फल पानी में धुल जाता है। आशा है कि आपको यह जानकारी यूज़फुल हो। आगे की वीडियोस के लिए हमसे जुड़े रहिए। हम फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। स्वस्ति।